Hello everyone, welcome back to BIOTECHWALI. Today in this video we will focus on isoelectric focusing. Focus कर रहे हैं ISOELECTRIC FOCUSING पे और इसको हम और क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रोफोकसिंग। सो, हम इसके बारे में देखते हैं ये होते क्या है। ये भी बाकी टेक्निक्स की तरह एक एनालिटिकल टेक्निक है जो लेबोरेटरी में यूज़ की जाती है मॉलिक्यूल्स को सेपरेट करने के लिए। बट इसका प्रिंसिपल क्या है? इसका प्रिंसिपल है आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट। मॉलिक्यूल्स के आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट में डिफरेंस होता है जिसके बेसिस पे ये मॉलिक्यूल्स को सेपरेट करती है। ये टेक्निक जनरली प्रोटीन्स के लिए यूज़ की जाती है। तो अब हम देखते हैं आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट क्या होता है। In a pH gradient one molecules carries zero net charge और becomes neutral. This point is known as isoelectric point. Isoelectric point एक ऐसा पॉइंट है जब मॉलिक्यूल पे जो नेट चार्ज है वो ज़ीरो है। It means उसका जो जितने उसके पास पॉजिटिव चार्ज है उतने ही उसके पास नेगेटिव चार्ज है, तो वो एक दूसरे का इफेक्ट कैंसिल करके उसको न्यूट्रल बना दे रहे हैं, ठीक है। तो अब हम कंडीशंस देखते हैं। ऐसा पीएच जहाँ पे पीआई यानी आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट पीएच के इक्वल होगा तो उस मॉलिक्यूल पे न्यूट्रल चार्ज होगा, ठीक है। तो वो मूवमेंट शो नहीं करेगा हमारे जेल में। ये तीनों प्रिंसिपल अभी आगे हमारी ISOELECTRIC FOCUSING ELECTROPHORESIS में यूज आएँगे, ठीक है। और ऐसा पॉइंट जहाँ पे पीएच आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट से ज़्यादा है तो नेगेटिव चार्ज, और ऐसा पीएच जो आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट से कम है जहाँ पे, वहाँ पे मॉलिक्यूल्स पे पॉजिटिव चार्ज होगा, यानी मॉलिक्यूल्स इस वाली स्टेज के पीएच में जहाँ पे भी प्रेजेंट है उनके ऊपर ये सब चार्ज होंगे और उनका मूवमेंट बताएगा कि वो मूव करेंगे कि नहीं करेंगे, ठीक है। ये आगे हम समझते हैं। Now coming to the components of isoelectric focusing. Isoelectric focusing के ऐसे तो अलग और भी कंपोनेंट्स है जो इंस्ट्रूमेंटेशन में आता है, बट हम मेन फोकस करेंगे क्योंकि हमको बस जस्ट समझना है। तो एक जेल लेते हैं, जेल बेसिकली पॉलीएक्राइल अमाइड जेल लेते हैं, ठीक है। बफर लेते हैं, पीएच ग्रेडियंट सिस्टम। बफर में एम्पो, एम्फोलाइट्स पड़े होते हैं। एम्फोलाइट्स वो मॉलिक्यूल्स होते हैं जो बेसिक और एसिडिक दोनों एक्ट कर सकते हैं, ठीक है, जिनके पास पॉजिटिव और नहीं, जो पॉजिटिव भी बन सकते हैं, पॉजिटिव आयंस और नेगेटिव आयंस भी बन सकते हैं, ठीक है। फिर पावर सप्लाई इलेक्ट्रोड्स, ठीक है। ये आ, हमारा सपोज पॉलीएक्राइल अमाइड जेल स्ट्रिप है, प्लेट है, ठीक है। उस पर हमने पीएच ग्रेडियंट कैसे किया है, एक साइड क्या है लो पीएच है, दूसरी साइड क्या है हाई पीएच है। लो पीएच साइड क्या है एसिडिक, हाई पीएच साइड क्या है बेसिक, ठीक है। हम यहाँ से पावर सप्लाई दे रहे हैं, ये एनोड से कनेक्ट है, इधर कैथोड से, ठीक है। जैसे ही हम सैंपल को, हम सैंपल को पॉलीएक्राइल जेल प्लेट पे डालते हैं, जनरली हम सेंटर में डालते हैं, और हम जब वोल्टेज अप्लाई करते हैं, ठीक है, voltage is applied and sample is allowed to run for thirty minutes. तो क्या होता है, जो proteins containing net positive charge, जो प्रोटीन्स है जिनके पास नेट पॉजिटिव चार्ज है वो मूव करेंगे कैथोड की साइड, और जिनके पास नेगेटिव चार्ज है वो मूव करेंगे एनोड की साइड, ठीक है। As they start moving towards electrode, they either lose or pick up protons which decrease their net charge and eventually stop. तो जो ये प्रोटीन्स मूव कर रहे हैं, ठीक है, यहाँ बफर में क्या पड़ा है, जेल प्लेट के ऊपर क्या है, एम्फोलाइट्स पड़े हैं। तो ये जैसे ही मॉलिक्यूल्स मूव करेंगे, जैसे नेगेटिवली चार्ज मूव कर रहा है तो वो कुछ पॉजिटिवली चार्ज मॉलिक्यूल यहाँ से ले लेगा और ख़ुद को न्यूट्रलाइज कर देगा। ऐसे ही पॉजिटिव मॉलिक्यूल्स यहाँ से ऐसे जब मूव कर रहे हैं तो मूव करते करते कुछ नेगेटिवली चार्ज मॉलिक्यूल्स ले लेंगे और ख़ुद को न्यूट्रलाइज कर देंगे। जिस पॉइंट पे जाके ये न्यूट्रलाइज हो जाएँगे वही पॉइंट इनका आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट बन जाएगा और वहीं पे इनका मूवमेंट स्टॉप हो जाएगा और वहीं से प्रोटीन को सेपरेट कर लिया जाएगा, ठीक है। The pH at which protein migration stops is their isoelectric point, ठीक है। Now proteins are separated on the basis of their PI. उसके पीआई के बेसिस पे जैसे कुछ प्रोटीन्स ने मूव करना शुरू किया था, कुछ ऐसे रुक गया है 4.5 पे, कुछ रुक गया है 8.5 पे, तो यही इनका क्या है, आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट वैल्यू है जो कि हम पीएच वैल्यू से बताते हैं, ठीक है। Now separated proteins now can be separated based on their molecular weight using SDS page. अब आगे further SDS PAGE technique use करके हम इन सेपरेटेड प्रोटीन्स को उनके मॉलिक्यूलर वेट के बेसिस पे भी फर्दर सेपरेट और आइडेंटिफाई कर सकते हैं। अभी इन नेक्स्ट वीडियो में हम पढ़ेंगे एस डी एस पेज और you can say 2D electrophoresis, and this is the last topic of analytical techniques lecture series. Okay, so stay tuned for the next video. Like, share and subscribe to my channel.